Hey guys, this is a Monu, you are watching Naukari Portal. So आज मैं आप लोग को बता दूं कि बिहार कर्मचारी चयन आयोग द्वारा जो कि न्यू रिक्रूटमेंट निकला हुआ है, आप लोग देख सकते हैं 18/11/2022 को जो ये विज्ञप्ति जारी हुआ है। और ये जो ऑनलाइन का अवधि है, ये ऑनलाइन है 22/11/2022 से 24/12/2022 तक इस फॉर्म को आप लोग अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और ये जो पोस्ट है, ये पोस्ट आप लोगों को बता दें कि ये जो है पोस्ट है वरीय वैज्ञानिक सहायक है, भौतिकी में वरीय वैज्ञानिक सहायक, अग्नेय शास्त्र वरीय वैज्ञानिक सहायक, फोटो वरीय वैज्ञानिक सहायक, साइबर वरीय वैज्ञानिक सहायक, सहायक समान रसायन, रसायन और वरीय वैज्ञानिक सहायक विष विज्ञान और वरीय वैज्ञानिक सहायक विस्फोटक, वरीय वैज्ञानिक सहायक नार्को नारकोटिक्स, वरीय वैज्ञानिक सहायक जीव विज्ञान। सो ये टोटल पोस्ट जो है, ये पोस्ट आप लोग देख सकते हैं, टोटल एक सौ हंड्रेड पोस्ट है, जिसमें दिव्यांग के लिए 3 है और जिसमें 35% आरक्षण है महिलाओं के लिए, ठीक है, जिसका टोटल 31 सीट है महिलाओं के लिए। और जो ये पोस्ट है आप लोग देख सकते हैं, वरीय वैज्ञानिक सहायक अनारक्षित के लिए एक है और जनरल वाले के लिए अत्यंत पिछड़ा के लिए एक है और ये और अनुसूचित जाति के लिए एक है। उसके बाद वरीय वैज्ञानिक सहायक अग्नेय शास्त्र, जिसमें कि 10 सीट है और 10 सीट में जिसमें आर्थिक रूप कमज़ोर के लिए 13 है, 3 है और पिछड़ा वर्ग 3 है, अनु अत्यंत पिछड़ा जो है 5 है, अनुसूचित जाति 4 है, अनुसूचित जनजाति 1 है, पिछड़े वर्ग महिला 1 है और कुल पद जो है 27 है। तो इसी तरह टोटल सीट डिवाइड किया गया है, जिसमें महिलाओं का भी है। और इसमें जो वेतन है, पे ग्रेड बैंड है जो लेवल 6 है, 9300 से 38,400, ग्रेड पे 4200 है, ठीक है। न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता जो है वरीय वैज्ञानिक सहायक जो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे एमएससी भौतिक, एमएससी गणित, एमएससी बायोफिजिक्स अथवा एमएससी फिजिक्स अथवा एमटेक कंप्यूटर साइंस या एमटेक इंस्ट्रूमेंटेशन या एमएससी फॉरेंसिक साइंस या एमएससी फॉरेंसिक साइंस या बीएससी अथवा बीटेक स्तर के भौतिक में होना चाहिए। जैसे वरीय अग्निशास्त्र है, वरीय फोटो है, वरीय साइबर है, वरीय वैज्ञानिक समान रसायन है। तो इसका टोटल ये क्वालिफिकेशन है, आप लोग ये देख सकते हैं।
वरीय वैज्ञानिक है जिसमें एमएससी प्रमाणिक अथवा एमएससी वनस्पति शास्त्र, एमएससी रसायन विज्ञान, तो ये टोटल इसका क्वालिफिकेशन है। और इसमें जो देखिए दिया गया है कि अनुभव, वरीय वैज्ञानिक सहायता पद हेतु अनुभव के रूप में किसी विधि विज्ञान प्रयोगशाला में कम से कम एक वर्ष का वरीय वैज्ञानिक सहायक रूप में काम करने का अनुभव हो। अनुभव की गणना प्रकाशित विज्ञापन के आलोक में आवेदन करने की अंतिम तिथि के आधार पर निर्धारित की जाएगी। फॉरेंसिक साइंस में योग्यता धारकों के अनुभव की अनिवार्यता नहीं हो, ठीक है। फॉरेंसिक जो है उसमें अनुभव वाला कोई भी अनिवार्यता मीन्स उसमें मान्य नहीं होगा, ठीक है। वो सिर्फ वरीय सहायक वैज्ञानिक का। इसमें जो एज दिया गया है, उम्र सीमा, जो कि आप लोग देख सकते हैं, आलोक वैसे दिनांक द्वारा निर्धारित उम्र सीमा निर्धारित करते हुए उम्र सीमा आधार पर इस परीक्षा के पात्र होंगे। इसमें न्यूनतम जो है 21 वर्ष रखा गया है, ठीक है। और यहाँ पे गैर संविदा पदाधिकारी कर्मियों के लिए आरक्षित वर्ग पिछड़ा, अत्यंत पिछड़ा पुरुष महिला, अनारक्षित वर्ग महिला सैंतीस वर्ष है और चालीस वर्ष और चालीस। गृह विभाग पटना बिहार और ये अनुसूचित जाति पुरुष महिला के लिए बयालीस वर्ष। उसके बाद यहाँ पे दिया पदाधिकारियों गृह विभाग की सूचना के आलोक में संविदा बिहार के विधि विज्ञान प्रयोगशाला नियुक्ति पदाधिकारियों कर्मियों के लिए दस वर्ष के विशेष छूट दी जाएगी और मीन्स जो उसमें वर्क कर रहा है उसको दस वर्षों के लिए छूट दिया जाएगा। तदनंतर संविदा पर कार्यरत पदाधिकारी उम्र सीमा के निम्न प्रकार जो अनारक्षित वर्ग सैंतालीस, पिछड़ा व अत्यंत पिछड़ा वर्ग पुरुष महिला पचास वर्ष है, अनारक्षित वर्ग महिला पचास वर्ष और अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति पुरुष महिला के लिए बावन वर्ष दिया गया। और इसका जो अगर बात करें सिलेक्शन प्रोसेस का, चयन प्रक्रिया का, तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे कि वरीय वैज्ञानिक सहायक पद हेतु उम्मीदवार चयन शैक्षणिक योग्यता, अनुभव एवं साक्षरता हेतु सौ अंक के आधार पर निर्धारित किया जाएगा। उम्मीदवारों के चयन हेतु सौ अंक निम्न निर्धारित है, जिसमें मैट्रिक का दस अंक प्रथम श्रेणी और द्वितीय श्रेणी आठ अंक दिया जाएगा, तृतीय छः अंक, आईएससी बारह अंक, प्रथम बारह और द्वितीय दस और तृतीय आठ अंक, बीएससी बीटेक अठारह अंक, द्वितीय पंद्रह अंक, तृतीय बारह अंक, एमएससी एमए एमटेक बीस अंक, द्वितीय अठारह अंक और तृतीय सोलह अंक, प्रथम श्रेणी साठ अंक, द्वितीय इक्यावन और तृतीय बयालीस अंक। तो मीन्स आप लोग का कोई इसमें एग्ज़ाम नहीं होगा। ये जो है ये आप लोग का क्वालिफिकेशन के आधार पे आप लोग को सिलेक्शन दिया जाएगा, ठीक है। एक चीज़ और यहाँ पे दिया गया है कि अनुभव पटना, भागलपुर, मुजफ्फरपुर में अवस्थित बिहार राज्य विधि विज्ञान प्रयोगशाला में कार्य अनुभव के लिए अधिकतम बीस अंक दिए होंगे, ठीक है। और ये पटना, भागलपुर, मुजफ्फरपुर में अवस्थित बिहार राज्य के विधि विज्ञान प्रयोगशाला में कार्य अनुभव वरीय वैज्ञानिक सहायक रूप में के प्रत्येक पूर्ण वर्ष बारह माह पाँच पाँच अंक और अधिकतम बीस अंक निर्धारित किया गया। बारह माह से कम अवधि के लिए देय नहीं होगा, ठीक है। प्रत्येक पूर्ण प्रत्येक पूर्ण वर्ष बारह माह के लिए पाँच अंक और उससे अधिकतम के लिए बीस अंक दिया जाएगा, ठीक है। और इसमें जो है सुयोग्य अभ्यर्थी जैसे MSc, MSc forensic science degree university grants commission मान्यता प्राप्त सरकारी गैर सरकारी संस्था विश्वविद्यालय का होना चाहिए। अभ्यर्थी बीटेक एमटेक जो UGC grant commission AICTE all India counselling of technical New Delhi से आप लोग का क्वालिफिकेशन होना चाहिए, ठीक है। और इसमें जो है क्वालिफाइंग मार्क जो है समान वर्ग के लिए चालीस प्रतिशत रखा है, पिछड़ा वर्ग के लिए छत्तीस पॉइंट पाँच है और अत्यंत पिछड़ा वर्ग चौंतीस है, अनुसूचित जाति जनजाति बत्तीस है, महिला सभी वर्ग के लिए बत्तीस है, दिव्यांग सभी वर्ग के लिए बत्तीस है, ठीक है। ये क्वालिफाइंग मार्क्स दिया गया है जो कि मेधा सूची के आपके अनुसार आप लोग का सिलेक्शन होगा। इसमें जो परीक्षा शुल्क है आप लोग देख सकते हैं, समान वर्ग पिछड़ा व अत्यंत पिछड़ा पुरुष चार सौ पाँच सौ चालीस, अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति बिहार स्थायी निवासी के लिए एक सौ पैंतीस, सभी श्रेणी दिव्यांगों अनुसूचित जाति जनजाति के लिए एक सौ पैंतीस रुपये, सभी श्रेणी महिलाओं सिर्फ बिहार के स्थायी निवासी के लिए एक सौ पैंतीस और बिहार राज्य के बाहर सभी श्रेणी अभ्यर्थियों के लिए पाँच सौ चालीस रुपये लिया जाएगा, ठीक है। और ये जो है ऑनलाइन होगा, इसका ऑनलाइन जो वेबसाइट है मैं आप लोग को बता देता हूँ कि इसका जो ऑनलाइन फॉर्म होगा आप इस पे जाके अप्लाई कर सकते हैं। इसका जो ऑफिशियल वेबसाइट है, ये इसका जो ऑफिशियल वेबसाइट है इस पर H T T B S S C Bihar government इन पे जाके आप लोग इसको ऑनलाइन कर सकते हैं। इसमें कोई एग्ज़ाम नहीं होगा, आप लोग को मार्क्स बेसिस पे इस पर सिलेक्शन होगा। ग्रेड पे भी अच्छा खासा है और बिहार में जॉब करने का मौका है। जो भी बिहार के निवासी है उसके लिए और बेनिफिट, क्योंकि आप अपने ही राज्य में नौकरी करेंगे, इससे बेहतर क्या हो सकता है, ठीक है। और मेरे चैनल पे जो भी नए हैं कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और बेल आइकन बटन दबाना ना भूलेंगे, ठीक है। और मेरे फेसबुक और टेलीग्राम पे से आप लोग अवश्य जुड़ें। और तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।